हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप आज मैं आपको आलू का रसा बनाना बताऊंगी इसके लिए मैंने चार पुबले आलू लिये हैं और ये मठा लिया है कड़ाई में मैंने घी डाला है और अगर आप इसे तेल में बनाना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं बट वो फटावा होना चाहिए जब घी गरम हो जाए तो इसमें हम जीरा डाल देंगे हल्दी डाल देंगे और लालमिज डालेंगे जब इतीरों भुन जाए तो हम दो कटूरी की करीब पानी डाल देंगे गैस फुल पर होनी चाहिए अब इसमें हम उबले वे हालू आलू हाथ से मसल कर डाल देंगे जैसे ही पानी में उबाली आ जाएं तो हम इसमें मठा डाल देंगे मठा भावत खटा नहीं होना चाहिए और इसे कंटीनेस चलाते रहेंगे जब तक इसमें उबाली ना आ जाया अगर हमने इसे बीच में चलाना छोड़ दिया तो यह सबजी फट जाएगी उबाली आने के बाद गैस हम हलकी कर देंगे और पांच से साथ मिनट तक पकने देंगे पांच से साथ मिनट पकने के बाद इसमें हम नमक स्वादोनसा डाल देंगे और हरा दनिया डालेंगे और हमारी सबची पकर तैयार है अब इसे हम गैस बंद कर देंगे इसे आप पूरी पणाठा रोटी किसी के भी साथ खा सकते हैं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जबूर बताएं थैंक यू